हेलो फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप में हम एक छोटा सा मिनी blower heater बनाएंगे। यदि आप भी एक छोटा सा मिनी blower heater बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। मिनी blower heater बनाने के लिए हम एक 3 इंच का PVC का पाइप लेंगे। आप अपने हिसाब से ले सकते हो, आपको जितना मोटा बनाना हो या फिर जितने बड़ा साइज का बनाना हो। इस 3 इंच के पाइप को ढकने के लिए हम एक फ्लैट PVC का पाइप लेंगे और उसे हम कट कर लेंगे ताकि इससे हम इसका ढक्कन बना सकें। और इसे हमें एक ही ढक्कन बनाना होगा, दूसरे साइड हमें heater का वायर लगाना है। आप इसे एंगल ग्राइंडर से या फिर हेक्सा ब्लेड से भी इसे काट सकते हो आसानी से। फिर हम इसे मिला देंगे जितना बड़ा हमें लेना होगा। इसका पीछे का कवर बन के कंप्लीट है। ये इसमें आप देख सकते हो ये टाइट हो रहा है। यदि ढीला हो जाएगा तो इसे हमें फेविक्विक से चिपकाना होगा। इसमें हम होल कर देंगे ताकि इसमें हम एक fan लगा सकें। इसके कवर में होल हो चुका है, जहाँ पर fan लगेगा ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीका से। तो पहले इसे हम साफ़ कर लेते हैं और फिर हम इस fan को इसमें फिक्स कर देंगे। फिक्स करने के लिए यहाँ पे हमें दो साइड में होल करना होगा और पतला सा होल करना होगा। और यहाँ पे हम स्क्रू के द्वारा हम इसे टाइट कर देंगे, इसमें फिक्स कर देंगे। ये कुछ इस तरीका से यहाँ पर नोट कर लेंगे कहाँ पे हमें होल करना है, फिर वहीं पे हमें होल करना होगा। अब हम इस कवर में इस fan को फिक्स कर देते हैं स्क्रू के द्वारा और अच्छे से इसे हम टाइट कर देंगे ताकि ये अपनी जगह से हिले नहीं। फिर यहाँ पे हम एक होल कर देंगे ताकि इससे हम इसके वायर को बाहर निकाल सकें। अब हम इस पाइप में दोनों साइड से दो दो होल करेंगे, यानी कि टोटल 4 होल करेंगे। और यहाँ पे हम दो आयरन के पीस को, दो लोहा के टुकड़ा को इसे हम इसमें इस तरीका से फिक्स कर देंगे ताकि इसमें हम nicrome के वायर को लगा सकें। यहाँ पे हमें दोनों साइड से होल करना होगा। और यहाँ पर जो हम लोहा का रॉड लगाएंगे वो कि कोई हार्ड वायर लगाना होगा ताकि वो ज़्यादा हीट से जले नहीं। ये हमें कुछ इस तरीका से लगा देंगे। फिर दोनों साइड से वायर को हम कट करके मोड़ देंगे। इसे इसके शेप में, इसके साइज से काट करके यहाँ से, और इसे हम मोड़ देंगे ताकि इसमें से बाहर नहीं निकले। हम दूसरे साइड भी होल कर लेते हैं ठीक उसी तरीका से, और फिर वहाँ पे भी हम दूसरा ये लोहा लगा देंगे। यहाँ पे हमें दोनों आयरन के रॉड में फाइबर स्लीव लगाना होगा। जितना बड़ा पाइप के अंदर जगह है उतना बड़ा हमें फाइबर स्लीव लगाना होगा। ये मेरा बन के कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें nicrome का वायर लगाते हैं। ये आप देख सकते हो ये पतला वाला nicrome का वायर है। ये आपको किसी भी बिजली की दुकान में आसानी से मिल जाएगा या फिर इससे मोटा भी मिलता है, आप उसे भी लगा सकते हो। ये आपको डिपेंड करता है आप कितना वोल्ट का पावर सप्लाई इसमें देते हो और कितना एम्पियर का। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ हमें किस तरह से इस nicrome को वायर को इसमें फिक्स करना है। तो सबसे पहले एक किसी भी एक कोने में सबसे पहले हम फिक्स कर लेंगे, अच्छे से बांध लेंगे। उसके बाद हम इस nicrome को वायर को इस रॉड से उस रॉड और उस रॉड से उस रॉड इस तरीका से हमें लगा देना है। और कहीं भी आपस में वायर जो है टच नहीं होना चाहिए। यदि कहीं पे वायर टच हो गया तो ये आपस में शॉर्ट सर्किट करेगा, इसीलिए टच नहीं होना चाहिए। इस वायर को इसमें कंप्लीट लगाने के लिए बहुत सारा समय लगेगा। तो चलिए मैं आपको पहले इसमें लगा देता हूँ सारा वायर, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हो, आप यहाँ पे जो nicrome का वायर है यहाँ से स्टार्टिंग हुआ है। यहाँ पर मैं इसे पहले फिक्स कर लिया है, मैं आपको दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले इसे मैं यहाँ पर फिक्स कर दिया। उसके बाद हम इस तरीका से जिग जैग मोड में इस तरीका से हम लगा दिए हैं और कोई भी वो कहीं पे भी कोई वायर आपस में टच नहीं है, ये आप देख सकते हो। और यहाँ पे हम दोनों साइड दोनों रॉड में फाइबर स्लीव लगा दिए हैं ताकि इसमें शॉर्ट सर्किट नहीं हो।
अब हम इसमें वायरिंग का कनेक्शन करेंगे। तो सबसे पहले इसमें जो हम वायर लगाएंगे तो हमें दो हार्ड वायर लेना होगा। इसमें हमें हार्ड वायर इसलिए लगाना होगा क्योंकि हम इसमें जो पावर सप्लाई देंगे वो ज़्यादा एम्पियर का देना होगा। यदि आप पतला वायर लगाओगे तो वो आसानी से जल जाएगा, इसीलिए हमें हार्ड वायर लगाना है। और जहाँ से आप स्टार्ट किए हो इस वायर को लगाना, वहाँ पे सबसे पहले हम पहला वायर को कनेक्ट कर देंगे अच्छे से, यहाँ पे लगा देंगे। उसके बाद हम दूसरा वायर को हम इसके लास्ट एंड पॉइंट पर लगा देंगे जहाँ पे इस nicrome wire का एंड हुआ है। फिर हम इस दोनों हार्ड वायर को पीवीसी के पाइप के अंदर डाल के हम इस होल के द्वारा निकाल देंगे। फिर हम इसके पीछे लगाएंगे इसका एग्जॉस्ट fan. ये हमें blower fan लगाना है और इसमें भी हम दो वायर लगा देंगे। इसमें आप कोई सा भी वायर लगा सकते हो, हार्ड भी वायर लगा सकते हो, पतला भी वायर लगा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये कम एम्पियर पे ये आसानी से रोटेट करता है और ये 12 वोल्ट पे या फिर 24 वोल्ट पे ये अच्छा से काम करता है। ये आपको देखने में ये छोटा सा जो fan है वो बहुत ही छोटा लग रहा होगा, आपको लग रहा होगा ये अच्छे से वर्क नहीं करेगा, लेकिन ये आसानी से वर्क करता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। मैंने इसे बहुत बार यूज करके देखा है। फिर हम इसका जो दोनों वायर है fan का दोनों वायर को हम जोड़ लेंगे आपस में और यहाँ पर जो होल है उसी देकर बाहर निकाल देंगे। जब हम इस दोनों वायर को आपस में जोड़ देंगे तो ये आसानी से बाहर निकल जाएगा। फिर हम निकालने के बाद हम यहाँ पर जो दोनों, यहाँ पर टोटल 4 वायर है, दो heater के वायर का और दो fan का वायर का, तो दोनों को हमें पैरेलल में कनेक्ट करना होगा। heater का जो वायर है उसमें हम पॉजिटिव या निगेटिव किसी में भी लगा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, या फिर अल्टरनेटिंग करंट भी उसमें दे सकते हो। लेकिन इस fan में हमें डीसी करंट देना होगा और इसमें पॉजिटिव निगेटिव का ध्यान रखते हुए इसमें देना होगा। तो इसमें हम सिंगल पावर सप्लाई का यूज कर रहे हैं तो हमें दोनों वायर को पैरेलल में कनेक्ट करना होगा। या फिर आप यदि आपके पास डीसी पावर सप्लाई नहीं है और इसे एसी पर आप यूज करना चाहते हो, आपके पास एक सिंगल ट्रांसफार्मर है, तो आप उसे इसका जो heater का वायर है उसे आप डायरेक्ट ट्रांसफार्मर से चला सकते हो, लेकिन इसका जो fan है वो डीसी पे ही काम करेगा। तो आपको एक रेक्टिफायर बनाना होगा जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है और उससे आप इसे आसानी से fan भी चला सकते हो एक ही ट्रांसफार्मर से। मेरे पास डीसी पावर सप्लाई है, इसीलिए हम दोनों को पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे और हमें इसी तरीक़ा से लगा देना होगा। इसका जो fan है वो पॉजिटिव निगेटिव को ध्यान रख के लगाना होगा, इसीलिए हमें fan का जो वायर है उसे पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाएंगे और निगेटिव को निगेटिव में लगाएंगे। अब हम इस दोनों वायर को पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं। यदि आपके पास पावर सप्लाई नहीं है, डीसी पावर सप्लाई, और आपके पास ट्रांसफार्मर भी नहीं है, तो आप इसे बैटरी से भी चला सकते हो, लेकिन बैटरी पर चलाने पर उसका जो बैटरी है बहुत जल्दी डिस्चार्ज होगा, ये बात का आपको ध्यान रखना होगा। ये पैरेलल में कनेक्ट हो जाएगा तो उसके बाद हम इसे पावर सप्लाई देंगे। मेरे पास जो पावर सप्लाई है वो 24 वोल्ट और 6 एम्पियर का है, क्योंकि इसे चलाने के लिए ज़्यादा एम्पियर का पावर सप्लाई चाहिए। ये आप देख सकते हो ये बन के कंप्लीट है। पीछे में ये छोटा सा fan है, एग्जॉस्ट fan, या फिर आप इसे blower भी कह सकते हो। तो चलिए अब हम इसमें पावर सप्लाई दे के आपको दिखाते हैं ये किस तरीका से वर्क करता है। ये बहुत ही छोटा सा blower heater है, आप इसे बड़े आसानी से अपने घर पे बना सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
तो चलिए अब हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं और देखते हैं ये किस तरीका से वर्क करता है। और आप इसका हीट को बढ़ा भी सकते हो और कम भी कर सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। चलिए मैं आपको ये चीज़ आगे बताऊंगा, उससे पहले हम इसमें पावर सप्लाई दे के दिखाते हैं। लेकिन इसमें हमें पावर सप्लाई देने से पहले इसे हम इसका एक स्टैंड बना लेते हैं ताकि वो उस पर आसानी से खड़ा हो सके। तो इसे स्टैंड बनाने के लिए हम स्पोक लेंगे, या फिर आप किसी भी पतला वायर ले सकते हो या फिर रॉड ले सकते हो आयरन का। फिर लेंगे और इसी के हिसाब से इसे यहाँ पे हम टेढ़ा कर लेंगे इस तरीका से। फिर इसे हम टेढ़ा करके इसमें हम लगाएंगे। मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरीका से इसमें हमें लगाना है। इस स्टैंड को लगाने के लिए हमें इसमें दो होल भी करना होगा और दो होल करने के बाद इसमें हम इसी स्पोक को इस तरीका से लगा देंगे ताकि ये इसमें आसानी से खड़ा हो सके। और यदि आपको ये स्टैंड नहीं लगाना है तो इसके अंदर आप इसे डाल के छोड़ सकते हो। और ये है मेरा पावर सप्लाई 24 वोल्ट 6 एम्पियर का। तो सबसे पहले इसमें हम सप्लाई दे देते हैं जो घरों में सप्लाई आता है 220 वोल्ट AC। और इसमें जब हम सप्लाई देंगे तो ये इसका जो आउटपुट है वो 24 वोल्ट 6 एम्पियर आउटपुट देता है। इसी के द्वारा हम इसमें सप्लाई देंगे। और आप इस एग्जॉस्ट fan को बिना fan के भी चला सकते हो। सिंपली आपको इसमें से इसका वायर को निकालना होगा और आप चाहो तो इसके बीच में आप स्विच भी लगा सकते हो जिसे आप इसे आसानी से यूज कर सको। ये आप देख सकते हो मेरा पावर सप्लाई इसमें सप्लाई आ चुका है और ये कितना स्पार्क कर रहा है। इसी से आपको इसके एम्पियर का पता लग चुका होगा। अब हम इसमें पावर सप्लाई देते हैं। हमें यहाँ पे पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाना है और नेगेटिव को नेगेटिव में लगाना है। यदि आप उल्टा लगा दोगे तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, सिर्फ रोटेट नहीं करेगा fan. इसका जो heater का वायर है वो काम करेगा, हीट होगा, लेकिन ये जो एग्जॉस्ट fan है वो काम नहीं करेगा, blower fan. इसीलिए आपको पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाना है और नेगेटिव को नेगेटिव में लगाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो heater का वायर है वो धीरे धीरे गर्म हो रहा है। और मैं आपको इसका पीछे दिखाता हूँ, इसका जो fan है वो अभी काम कर रहा है। ये आप देख सकते हो ये रोटेट हो रहा है, ये आप देख सकते हो। और चलिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ किस तरह से आप इसको यूज करोगे तो इसका जो हीट है वो ज़्यादा हो जाएगा। इसका जो वायर है, एक वायर पावर सप्लाई का, उसे इसमें से निकाल के हटा के इसका जो वायर है nicrome का वायर उसका मिडिल में आके लगा देना है। इसमें आप देख सकते हो इसमें जो अभी पावर सप्लाई दिया गया है nicrome का वायर में, उसका आधा वायर में ही सिर्फ दिया गया है। इसलिए आप देख सकते हो इसका इतना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ चुका है कि ये लाल हो चुका है। और यदि इसका टेम्परेचर आप कम करना चाहते हो तो इसका पूरे nicrome का वायर में आप सप्लाई दो। हाय गाइस, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना और मुझे सपोर्ट करना। धन्यवाद।